हेलो फ्रेंड, मैं हूँ सोनल। Sonals Recipe में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड, आज हम महाराष्ट्रियन स्टाइल से Kurdai बनाने का तरीका सीखेंगे। उसको कैसे बनाते हैं, उसको कैसे डालते हैं, वो सब हम इसमें सीखेंगे। तो फ्रेंड चलिए जल्दी से हम recipe की तरफ चलते हैं। ये देखिए फ्रेंड, ये भिगे हुए गेहूँ है, इनको लगभग तीन दिन के लिए भिगोया गया था और ये जो टब है इनको इसको लगातार धूप में रखा गया था, उसके कारण ये तीन दिन तक अच्छे से भीग चुके हैं। चौथे दिन इसको ऐसे निकाल लेना है और इसको ग्राइंड करने वाली एक मशीन रहती है, उसमें डाल के पीसना होता है। तो वो मशीन भी आप, मैं आपको दिखाने जा रही हूँ। मैं बिल्कुल शॉर्टकट में बताऊँगी क्योंकि ये बहुत लंबा प्रोसेस है। ये देखिए हमारे गेहूँ अच्छे से भीग चुके हैं और इसमें से जो उसका चिक रहता है वो अच्छे से निकल रहा है। फ्रेंड, गेहूँ ग्राइंड करने की मशीन, इसमें हम गेहूँ डाल के ग्राइंड करेंगे। गांव में यही मशीन यूज़ की जाती है। मैंने आपको दिखाने के लिए बताया है। आप अगर पूरा लंबा प्रोसेस देखना चाहते हैं तो मेरा दूसरा वाला Kurdai का वीडियो आप देख सकते हैं। तो इसी तरह हम ग्राइंड करेंगे। तो ग्राइंड करने के लिए यहाँ पर हम डालेंगे उसमें गेहूँ। गेहूँ डालने के बाद हम इसका हैंडल घुमाएंगे। मैं पूरा प्रोसेस इसका शूट नहीं कर पाई, वो शूट नहीं हुआ, मिसिंग हो गया वीडियो। लेकिन फ्रेंड मैं आपको बताऊंगी इस इसका जो आगे का पार्ट है उसमें से चिक निकलता है और उसमें पानी डालकर ऐसे हम घुमाते जाते हैं, डालते जाते हैं तो ये चिक निकलता है। उसमें हम पानी डालकर जब छान लेते हैं तो छानने के बाद जो चिक निकलता है उसके आगे का प्रोसेस मैं बताऊंगी। अगर आपको पूरा डिटेल प्रोसेस देखना है तो आप मेरा दूसरा वाला वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने अपने घर में Kurdai बनाई थी। लेकिन ये पूरा गांव स्टाइल है, इसलिए मैं पूरा ट्रेडिशनल आपको दिखाने जा रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए, छानने के बाद ये जो चीक निकलता है इसको एक कोई भी कॉटन का कपड़ा बड़े बर्तन को लगाए और उसमें इसको छान ले। कपड़े से इसको छानना है ताकि ये पतला पतला छाना जाए और कोई भी गेहूं का छिलका इसमें ना आए। गेहूं का छिलका आने से Kurdai का कलर अच्छा नहीं आता है, तो सफ़ेद आने के लिए इसको हमें ऐसा छानना पड़ता है और इसका दो तीन बार पानी निकलना पड़ता निकालना पड़ता है। जब हम इसको छान कर रख देते हैं रात भर के लिए तो दूसरे दिन ना उसकी Kurdai नहीं बनानी है, तीसरे दिन Kurdai बनानी है। ये देखिए दूसरे दिन मैंने इसमें का पानी निकाल लिया है और दूसरा पानी डाल दिया था। अभी तीसरा दिन है, तीसरे दिन में मैं मैंने इसका पानी निकाल लिया और इसका जो घोल है वो गाढ़ा बैठ जाता है नीचे, उसको तोड़ना है हमें हाथ से। देखिए उंगलियों के सहायता से इसको अच्छे से तोड़ लेना है और इसको बैटर के फॉर्म में लाना है। ये पूरा थिक हो जाता है नीचे, जब उसका बैटर बैठ जाता है तो बहुत ज़्यादा थिक हो जाता है। तो इसको हाथ से ऐसे फोड़ लेना है। फोड़ने के बाद इसको हिलाते ही रहना है। अभी हम इसकी Kurdai बनाएंगे। तो फ्रेंड्स हमने जितना चीक लिया है उतना ही हमको पानी यूज़ करना है। एक पतीला हमारा चीक है तो हम एक पतीला पानी यूज़ करेंगे। तो वो पानी हमको एक किसी भी बड़े बर्तन में उबालने के लिए रख देना है। ये देखिए हमारा पानी अच्छे से उबल रहा है, उसमें नमक डाल रहे मौसी।
अपने टेस्ट के हिसाब से हमको नमक डालना है और उसको अच्छे से हिला लेना है। हिलाने के लिए यहाँ पर एक लकड़ी का डंडा दिख रहा है, उसको महाराष्ट्र में चा चाटू बोलते हैं। हिंदी में मुझे पता नहीं है इसका प्रॉपर वर्ड क्या है, लेकिन ये महाराष्ट्र में ही बनता है, तो मुझे इसका महाराष्ट्रियन वर्ड पता है। तो अभी हम इसको ढक कर रखेंगे थोड़ा और उबाल आने के लिए। यहाँ पर मेरी मम्मी कंटिन्यूस चीक हिला रही है ताकि इसमें ये जमे ना, जमने के बाद इसमें गुठलियाँ बन जाती है, तो इसको हिलाते रहना है। ऐसे ही छोड़ दिया तो जम जाता है। इधर पानी भी हमारा उबल रहा है, ढक्कन निकाल लिया है, पानी में भी अच्छी सी उबाल आ गई है। अभी हम इसमें चीक डालेंगे। आहेर मौसी है जो पानी हिला रही है, गर्म पानी हिला रहे हैं। अभी हम इसमें डालेंगे चीक। कारले मौसी चीक डालने में मदद करेंगे हमारी। यही प्रॉपर तरीका होता है ट्रेडिशनल। देखिए कारले मौसी अभी चीक डाल रही है। धीरे धीरे से इसको इसमें डालना है और कंटिन्यूस हिलाते रहना है। हिलाने से होगा ये कि उसमें गुठलियाँ नहीं आएगी। गुठलियाँ हो गई तो kurdai बनाने में बहुत दिक्कत होती है, kurdai बन बन ही नहीं पाती। तो इसको बहुत ही लंबा प्रोसेस और प्रॉपर तरीके से फॉलो करना पड़ता है, तो ये बिगड़ जाता है। ये आहिर मौसी कंटिन्यूस इसको हिला रही है। बहुत ज़्यादा एनर्जी के साथ हमको इसको हिलाना पड़ता है। ये जब गाढ़ा होता है तो हम इसको हिला ही नहीं पाते। ये मेरी मम्मी अभी चीक हिला रही है, ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है, काफ़ी थिक हो गया है, इसको हिलाने में दिक्कत होती है। तो जो चाटू है वो थोड़ा एक हाथ से नीचे पकड़ना है और ये ऊपर का एक हाथ ऊपर का जो उसका सिर है उसको पकड़ना है और उसको इस तरह से हिलाना है। देखिए क्या टेक्निक होता है हिलाने का। घर में हम बेलन से तो इजीली कर सकते हैं, लेकिन ये जो बड़ा बहुत दस किलो का करना बहुत मुश्किल काम होता है, तो इसके लिए दो तीन लोग तो लगते ही है इसको हिलाने के लिए। एक थक जाए तो दूसरा ले ले लेता है। देखिए अभी कारले मौसी ने लिया है, अभी वो चीक हिला रही है अच्छे से, क्योंकि ये जलने का भी डर रहता है, तो इसको जलने नहीं देना है, सिर्फ हिलाना है और अच्छे से पकाना है। चिक जब अच्छे से पक जाता है तभी हमारी kurdai अच्छी आती है, नहीं तो वो सूखने के बाद टूट जाती है, पूरी की पूरी वैसी नहीं रहती है। कभी हमको लगा कि ये ज़्यादा ही हार्ड हो रहा है तो हम ऊपर से थोड़ा गर्म पानी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमें ठंडा पानी बिल्कुल ऐड नहीं करना होता है। तो ये मौसी थोड़ा हिला रही है, उनके बाद दूसरी मौसी लेंगे। ये देखिए दूसरे मौसी लेने के लिए तैयार हो गए, कारले मौसी थक गए हैं।
गांव में सब लोग एक दूसरे की हेल्प करते हैं, एक दूसरे के kurdai पापड़ बनाने में सब लोग हेल्प करते रहते हैं। तो आज हमारी kurdai थी तो ये दो मौसी हमारी हेल्प करने के लिए आ गए। देखिए वो कितना इजीली हिला रहे हैं। ये जो मौसी है उन्होंने मुझे करने के लिए कहा, लेकिन ये मेरे बस की बात नहीं है, मुझसे तो हो ही नहीं पा रहा है क्योंकि मैंने कभी किया नहीं है इतना एक, एक साथ। मैं घर में तो कर लेती हूँ लेकिन ये इतना हिला नहीं पा रही थी क्योंकि ये बहुत ही हार्ड था और बहुत ज़्यादा था, तो इसको कैसे हिलाना है मुझे टेक्निक नहीं आ रहा था। चिक बनने के बाद ये रही kurdai बने की बनाने की प्रोसेस। ये है kurdai बनाने की मशीन, उसमें चिक डालना है। देखिए मेरी मम्मी चिक डाल रही है, आहेर मौसी kurdai बनाने में बनाने के लिए नीचे बैठे हुए हैं। और नीचे जो थाली है उसमें तेल और पानी रखा हुआ है, उस पर कुछ प्लेट्स रखी है, प्लेट पर हम kurdai बनाएंगे। तो ये जो रॉड है इसको अभी हमको दबाना है, मेरे पापा इसको प्रेस करेंगे। तो चार से पाँच लोग इसको लग ही जाते हैं। उसी नीचे kurdai को शेप दे रही है, देखिए नीचे से अच्छे से सेव आती है और उसको शेप देना पड़ता है, पानी का हाथ प्लेट पर से घुमाना पड़ता है। और इसको साड़ियों पर सुखाते हैं, किसी भी कॉट पर या खटिया पर हम साड़ी फैला के उसमें उस पर kurdai डाल सकते हैं। देखिए ये, ये kurdai, और इसको साड़ी पर हम सुखा रहे हैं, सूखने के लिए डाल रहे हैं। ये देखिए इस तरह सिर्फ प्लेट पलटना है, kurdai अपने आप निकल आती है। ये देखिए ये दूसरी वाली kurdai, देखिए कितना अच्छा शेप आया है इसको। अभी ये kurdai जाएगी खाट पे, खटिया पे। जस्ट पलटना है, पलटने के बाद kurdai अपने आप नीचे गिर जाती है। इस तरह हमको इसको बनाना है। देखिए पूरा प्रोसेस, प्रोसेस मैंने ट्रेडिशनल स्टाइल का आपको दिखाया है, ये आजकल देखने को नहीं मिलता है। देखिए हमारी kurdai अच्छे से सूख कर बिल्कुल रेडी है, ये इजीली निकल रही है। अगर नहीं निकलती है आपकी तो आप पीछे से पानी, थोड़ा सा पानी डालकर उसको निकाल सकते हैं। और कड़ी धूप में दो दिन इसको सुखाना है। सूखने के बाद ये हमारी kurdai रेडी है डीप फ्राई करने के लिए और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अभी मैं इसको आपको डीप फ्राई करके बताती हूँ। यहाँ पर हमारा तेल बिल्कुल गर्म करके भी खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए फूल कर कितनी बड़ी हो गई है। तो फ्रेंड्स आपको ये मेरी recipe कैसी लगी है कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूले और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो फ्रेंड्स चलिए मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।